तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ हल्दीराम में मिलने वाले Mini Dry Samosa की रेसिपी। बहुत ही कम बजट में आप ढेरों समोसे घर पे बना के तैयार कर सकते हैं, जो कि टेस्ट में बिल्कुल लाजवाब होंगे। ये बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आएंगे और आप इन्हें महीनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। यहाँ पर mini samosa बनाने के लिए हम मैदे का डो बना के तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है डेढ़ कप मैदा और आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे नमक। इसी के साथ हम आधा चम्मच अजवाइन ले लेंगे। ऐसे हाथों से मसल के इसमें डालेंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसका। और पहले हमें आटे को सूखा ही मिला लेना है। इधर जब आटा बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा, हम इसमें डालेंगे चार बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप यहाँ पर घी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन रिफाइंड से भी ये अच्छे बन के तैयार होते हैं। तेल डालने के बाद पहले हमें तेल के संग मैदे को बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करना है। यहाँ पर हमें दो से तीन मिनट के लिए मैदे के साथ तेल को मिक्स करना है। इसी से आपके यहाँ पर जो समोसे हैं ना, क्रिस्पी करारे बनके तैयार होंगे। यहाँ पर बिल्कुल भी जल्दीबाजी ना करें, सूखा ही तेल के संग बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करें मैदे को। मुट्ठी बंद करेंगे तो इस तरीके की गुठलियाँ बनके तैयार होनी चाहिए। इसका मतलब ये आटा सेट हो चुका है। और मैंने यहाँ पर लिया है आधा कप पानी। थोड़ा थोड़ा करके पानी इसमें ऐड करेंगे और इसे गूंद लेंगे। हमें यहाँ पर मैदे के डो को ना ही बहुत ज़्यादा टाइट करना है और ना ही ज़्यादा गीला करना है, मतलब मीडियम डो बना के हमें तैयार करना है, तभी आपके जो समोसे हैं ना करारे क्रिस्पी बन के तैयार होंगे। यहाँ पर बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं करनी है, आटे को बहुत अच्छी तरीके से हमें गूंदना है इस तरीके से। इधर मैंने आटे को बहुत अच्छे तरीके से गूंद लिया है। अब हम क्या करेंगे, दस से पंद्रह मिनट के लिए इस आटे को ढक के हमें रख देना है ताकि ये सेट हो जाए। अब हम समोसे की स्टफिंग बना के तैयार करेंगे। मैंने यहाँ पर ली है अस्सी ग्राम के आसपास जो आलू की भुजिया आती है वो ली है और इसमें डालेंगे आधा चम्मच सौंफ, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और आधा चम्मच से थोड़ा कम मैंने डाला है जीरा, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच सफ़ेद वाले तिल और आधा चम्मच मैंने डाला है रेड चिली पाउडर। खट्टे टेस्ट के लिए आधा चम्मच अमचूर पाउडर, एक चम्मच मैंने टमाटो केचप डाला है और वन फोर्थ चम्मच मैंने हींग डाली है। अगर आप टमाटो केचप नहीं डालते हैं तो यहाँ पर चीनी भी ऐड करें। मैंने यहाँ पर टमाटो केचप ऐड किया है तो चीनी नहीं ऐड की है। पीस लिया है मैंने, इसे दरदरा पीसना है, बहुत बारीक नहीं करना है स्टफिंग को। और इसे बाउल में निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। और इधर हमारा आटा भी सेट हो चुका है। एक बार इसे फिर से हम गूँथ लेंगे ताकि ये और अच्छी तरीके से सेट हो जाए। अब हम इसकी लोई बना के तैयार करेंगे। छोटी-छोटी लोई बनानी है क्योंकि छोटे समोसे बना के हमें तैयार करने हैं। इस तरीके से तोड़ लेंगे। लोइयाँ तोड़ ली हैं। ये हमारी सारी लोइयाँ बनके तैयार हो चुकी हैं। अब यहाँ पर हम एक लोई को लेंगे और इसे बेल लेंगे। इसे हमें गोल नहीं बेलना है, लंबे आकार में बेलना है। इस तरीके से बहुत मोटा भी नहीं करना है और बहुत पतला भी नहीं करना है इसे। और बीच में से चाकू से इसके दो टुकड़े कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे ना, साइड में इसका हल्का हल्का पानी लगा लेंगे।
आप चाहें तो मैदे का घोल भी बना के तैयार कर सकते हैं, जैसे साठा टाइप से बनाते हैं। मैं यहाँ पर पानी का यूज़ कर रही हूँ, इससे भी अच्छी ढंग से चिपक जाते हैं। इस तरीके से एक पार्ट को दूसरे पार्ट से जोड़ते हुए इसे समोसे का शेप दे देंगे। इस तरीके से ये आसान तरीका है समोसे का, और भी तरीके होते हैं लेकिन ये बहुत आसानी से बन जाता है। अब हम इसमें डालेंगे स्टफिंग। आधा चम्मच मैंने स्टफिंग डाली हुई है और साइड से फिर से हम इसमें पानी लगाएंगे हल्का सा और इसे ऐसे चिपकाएंगे। बहुत अच्छी ढंग से हमें यहाँ पर इसे चिपकाना है, वरना क्या होगा तेल में ये फट जाएंगे और सारा तेल ख़राब हो जाएगा। इस तरीके से समोसे का शेप दे देंगे। दूसरा samosa भी हम इसी तरीके से बना के तैयार करेंगे। एक पार्ट से दूसरे पार्ट को जोड़ लेंगे ऐसे और स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग बहुत ज़्यादा ठूस ठूस के नहीं भरनी है, बस आधा चम्मच स्टफिंग काफ़ी रहेगा। और साइड से ऐसे पानी लगाएंगे और इसे इस तरीके से जोड़ लेंगे। ये देखिए इस तरीके से सेट करना है। बहुत ध्यान देने वाली बात है यहाँ पर। और ये सारे समोसे हम इसी तरीके से बना के तैयार कर लेंगे। इधर मैंने सारे समोसे बना के तैयार कर लिए हैं। इधर मैंने गैस में तेल को भी रख दिया था गर्म होने के लिए। हल्का जब गर्म तेल हो तभी समोसे इसमें डालें। तेल को बहुत ज़्यादा नहीं गर्म करना है यहाँ पर, हल्के गर्म तेल में समोसे के डाल लेना है और धीरे-धीरे करके ये अपने आप ही ऊपर आने लग जाएंगे। और जब ये ऊपर आ जाए तो हम इसे इस तरीके से थोड़ा सा चला लेंगे। एकदम से आपको इन्हें नहीं चलाना है, अपने आप ही इन्हें ऊपर आने दें तेल से, फिर इन्हें पलटें इस तरीके से। और हल्की आंच में इन्हें हमें फ्राई करना है, तभी आपके समोसे क्रिस्पी करारे बनके तैयार होंगे। इस तरीके से हमें इन्हें फ्राई करना है। बहुत गर्म तेल नहीं करना है, इस बात का ध्यान दें। इधर आप देख सकते हैं समोसे का कलर चेंज हो चुका है। अगर हम इन्हें निकालेंगे तो इनके उसके बाद इनका कलर और ज़्यादा चेंज हो जाता है, डार्क हो जाता है। ये हमारे मिनी samosa बनके बिल्कुल तैयार हैं। आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी बने हुए हैं। एक बार बना के आप ज़रूर ट्राई करें और इन्हें महीनों तक स्टोर करके रखें, सभी को बहुत पसंद आएंगे। एक samosa आपको तोड़ के दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितना crispy samosa हमारा बनके तैयार हुआ है। पसंद आई हो तो रेसिपी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।